आज हम Bachi hui roti से ना दो तरह की रेसिपी बनाएंगे। तो ये पहली रेसिपी है। तो पहली रेसिपी में मैंने क्या किया ना कि रोटी को ले लिया है और बीच से कट कर लिया है। अब कुछ इस तरह से कट कर लेना है उसे और उसके सारे बेस पर ना, रोटी के सारे बेस पर हमें ये टोमेटो केचप या फिर टोमेटो सॉस जो भी हो आपके पास, उसे अच्छे से लगा लीजिए। मतलब ये खाने में ना बहुत ही अच्छी लगती है, एक बार आप ट्राई ज़रूर कर कीजिएगा। तो पूरा देखिए बेस में मैंने लगा लिया है। अब हम एक पार्ट पर इसका रख देंगे चीज़। आप कोई सा भी चीज़ ले सकते हैं, चाहे वो मोज़रेला हो या फिर ऐसे प्लेन चीज़ हो। और दूसरे साइड पर मैंने रख दिया है आलू का टिक्का, मतलब आलू फ्राइड था मेरे यहाँ तो वो टिक्का रख दिया बना करके। और एक पार्ट में मैंने रख दिया है प्याज और टमाटर के स्लाइसेस। और फिर मैंने थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल किया है, वाइट नमक। उसके बाद मैंने थोड़ा सा चिली फ्लेक्स इसमें डाल दिया है। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसे फ़ोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से कुछ फ़ोल्ड कर लेना है, मतलब आराम से थोड़ा एडजस्ट हो जाए टमाटर प्याज। और फिर इसे फ़ोल्ड करके ना तवे पर फ्राई कर लीजिए। आप इसे बिना तेल के भी सेक सकते हैं। ऐसे थोड़ा सा तेल डाल दीजिएगा ना तो थोड़ा सा क्रिस्पी बन जाएगा ये। तो यहाँ हम इसे उलट पलट कर सेक लेंगे बहुत अच्छे से। देखिए कितनी अच्छे से ये बिल्कुल ब्राउनिश हो चुकी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये तो रही हमारी फर्स्ट रेसिपी। तो यहाँ आप इसे किसी भी सॉस के साथ, ग्रीन सॉस के साथ, रेड सॉस के साथ खा सकते हैं। देखिए देखने में कितनी अच्छी लग रही है ना, तो खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब चलते हैं सेकंड रेसिपी की तरफ। तो उसमें हमने क्या किया है, थोड़ा सा सत्तू लिया है और उसमें कुछ सब्जियां डाल दी है, जैसे हरी धनिया, हरा मिर्च, लहसुन, प्याज बारीक कटी हुई, नमक, मंगरेल अजवाइन और एक आम का अचार और उसके थो उसके साथ थोड़ा सा मसाला। अब इन सबको अच्छे से हम मिला लेंगे। जैसे कहने का मतलब कि जो हम सत्तू पूड़ी बनाते हैं ना, तो उसके लिए जब फिलिंग हम लोग तैयार करते हैं, सेम वही चीज़ हमें करना है। अब हम उसमें थोड़ा सा कच्चा सरसों का तेल डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ है हमारी Bachi hui रोटियाँ। तो अब क्या करेंगे ना कि एक रोटी को लेकर के हम पानी में इस तरह से डिप कर लेंगे और फिर हम उसमें डालेंगे वो सत्तू वाली जो हमने मिश्रण तैयार करके रखी थी वो फिलिंग के लिए। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच वो सत्तू लिया है और अब हम इसे फोल्ड करके एक बॉल का शेप दे देंगे कुछ इस तरह से देखिए, और हल्का प्रेस करते हुए हल्का धीरे धीरे और इस तरह से कुछ हमें बॉल बना लेनी है सारी रोटियों की, मतलब जितना भी आपके पास रोटी बची हुई है उसके हिसाब से। अब हम इसे बिल्कुल गरम तेल में फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम में फ्राई कीजिएगा ना तो ये रोटी जो है ना, ऊपर का जो बेस है बहुत ही क्रिस्पी बन जाता है बिल्कुल अच्छे से। इसे आपको जितना भी फ्राई करने का मन करे आप उतना कीजिए। मैंने यहाँ पे बिल्कुल रेड कर दिया था, मतलब रेड नहीं ब्राउन जैसा कर दिया था। तो यहाँ हमारी ये जो है ना दूसरी रेसिपी रेडी है। इसे भी आप टोमेटो केचप या ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.